अब हम देखेंगे कि ring modulator से dsbhc signal को कैसे जनरेट किया जाता है school Lab दूसरे से एक ring के फिर्म में connected रहते हैं, इसलिए इसे ring modulator बोल आ जाता है, सबसे पहले हम circuit देखेंगे कि ring modulator का circuit क्या होता है यह circuit diagram है पूरा ring modulator का सबसे पहले हम इसको समझ ले यहाँ पर दो transformer use मारे 1 is to 1 के 1 is to 1 से क्या मतलब होता है कि जो voltage यहाँ पर हम दे रहे वही same voltage यहाँ पर हमें मिलेगा और जो voltage यहाँ पर है वही same voltage हमें यहाँ पर मिलेगा यह transformer का गाव है 1 is to 1 का ठीक है और यहाँ पर 4 diode use आ रहे है D1, D2, D3 और D4 अब इनकी जो switching होगी diodes की वो decide करेगा carrier जब positive होगा तो कौन से diode on होगे और carrier जब negative होगा तो कौन से diode on होगे वो आगे मैं आपको समझाऊंगा उसके बाद यह जो output है वो जाता है band pass filter में band pass filter के बाद हमें यहाँ पर DHB SC signal मिलता है अब यहाँ पर जो transformer यूज़ कर रहे हैं वो center tap transformer है मतलब क्या है उसका कि carrier से जो भी current जाएगा इस transformer के अंदर वो क्या होगा equally divide हो जाएगा मतलब कि यहाँ से suppose I current जा रहा है तो उपर कितना जाएगा I by 2 और दीछे कितना जाएगा I by 2 इसे कहते है center tap transformer अब diode की जो switching है वो कोन decide करेगा carrier सबसे बहले मैं आपको बता तो कि carrier की waveform हम क्या consider करेंगे so carrier जो use होगा वो एक square वो होगी जिसका time period 1 by fc के बराबर है और जो carrier की frequency है fc वो बड़ी होनी चे किससे message की frequency fm क्या है message की frequency हम देख सकते हैं कि जो carrier है वो half cycle में क्या हो रहा है positive उसकी waveform और next half cycle में waveform क्या है negative so जब carrier की positive waveform आएगी तो कुछ diodes on हो जाएगे तो यहाँ पर कुछ diodes off होंगे और दूसरे diodes on हो जाएगे अब ध्यान से समझे गया जब carrier की positive wave आई तो carrier की positive wave आई वो उपर नीचे current distribute हो गया तो यहाँ पर भी positive और यहाँ पर भी positive ओके so अब हम देखे यह वाला diode इसकी P side पर positive voltage आ रहा है और N side पर 0 है तो यह क्या हो जाएगा forward biased और यहाँ पर same to same यह D2 भी क्या हो जाएगा forward biased इस diode D4 की बात करें तो यह हो जाएगा reverse biased क्योंकि इसकी N side पर ज्यादा voltage है P side के अप्रेक्षा तो यह reverse biased हो गया और यह D3 भी क्या हो जाएगा reverse biased okay so when carrier is positive D1 and D2 get forward biased okay और जब carrier is negative उस condition में क्या होता वो हम देखते हैं अब carrier की negative wave आई तो यहाँ से negative ऊपर भी गया negative और नीचे भी गया negative negative wave इस negative wave के कारण यह जो diode है D1 यह हो जाएगा reverse biased और similarly जो D2 diode है वो भी क्या हो जाएगा reverse biased और D4 और D3 यह हो जाएगे दोनो forward biased okay so जब carrier negative होगा तो D3 and D4 यह हो जाएगे forward biased अब यही चीज इन दोनों के अलग-अलग circuit बना कर मैं आपको समझाता हूँ so carrier जब positive होगा circuit इस type से change हो जाएगा और जब carrier negative होगा तो circuit का type यह रहेगा okay अब यहां पर अभी मैं कुछ भी voltage नहीं दे रहा हूँ initially कुछ भी input voltage हम नहीं दे रहे हैं अभी हम केवल carrier का ही समझ रहे हैं okay carrier के carrier का क्या effect होगा वो अब समझ रहे अभी okay so जब हम यहां पर carrier की positive wave आई की तो carrier में से यहां से current जाना flow हुआ इस transformer में और क्यूंकि यह transformer center tap है तो current आ रहा है वो equally distribute हो जागा okay आदा उपर चले जाएगा आदा नीचे चले जाएगा और यहां से यह d1 के through यहां पर पहुचा और d2 के through यहां पर पहुचा अब इस point पर हम देखें इस point पर तो यहां पर जो current है उनका magnitude तो equal है पर दोनों का direction क्या है opposite direction opposite के कारण यह दोनों जो भी flux इस coil में generate कर रहे है वो आपस में क्या हो जाएगा cancel और यहां पर net flux हो जाएगा जीरो और output पे हमें जो voltage मिलेगा वो होगा zero के बराबर हो okay similarly यहां पर भी हम देखें जब carrier की negative wave आती है तो यहां से current गया और वो equally distribute हो गया आदा ओपर चले गया आदा नीचे चले गया तो यहां पर भी हमें जो output पे voltage मिलेगा वो किसके बराबर मिलेगा जीरो के बराबर ओके तो अभी हमने separately carrier को लेकर इस circuit को समझा है अब अगर हम modulating message यहां पर input पर देते हैं तो हमें क्या output मिलता वो हम देखते हैं अब यहां तक हमें यह समझ में आ गया कि carrier की वज़े से कौन से diode on होंगे और कौन से diode off होंगे carrier positive होगा तब क्या होगा carrier negative होगा तब क्या होगा अब यहां पर अभी तो हमने कोई input नहीं लिया था अब यहां पर हम input लेंगे इनफुट करेंगे हम empty message अब empty message को भी देखें तो message एक low frequency signal है अब हम message की एक waveform देखें उसमें carrier की बहुत सारी waveform हमें देखने को मिलेगी इतने time में message की एक waveform होरी उसमें time में carrier की बहुत सारी waveform देखने को मिल रही है तो frequency of carrier is greater than frequency of message और message भी कुछ time positive है कुछ time negative जैसे हमने यहाँ पर sinusoidal message ले रखा है तो message में भी positive और negative आ है तो अब हम देखेंगे कि जब message positive है carrier positive तो क्या result आ रहा है message positive है carrier negative है तो क्या result आ यगा और फिर दो नो negative message में नेगेटिव तो क्या result आ रहा है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जब message हम positive ले रहे और carrier भी positive ले रहे है So positive message मैंने यहाँ पर देख दिया, okay? अब यह transfer है 1 is to 1 है, तो यहाँ पर जो भी voltage आप हो रहा, वो same voltage हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा, okay? अब यह और यह, यह parallel में connected है, तो जो same voltage यहाँ पर आ रहा, वो यह same voltage हमें यहाँ देखने को मिलेगा, plus minus, okay? और यहाँ पर जो voltage है वो ही same हमें यहाँ पर भार देखने को मिलेगा तो conclusion क्या निकला कि when message is positive, carrier is positive तो output यह भी क्या होना चीए? positive message positive और carrier भी positive तो output क्या होगा? positive और यहाँ output कितने duration के लिए हमें positive मिलेगा? जितने duration के लिए यहाँ पर carrier positive है so suppose carrier इतनी दिर के लिए positive है तो output पे हमें इतनी दिर के लिए message क्या मिलेगा? positive मिलेगा अब next हम देखते हैं कि जब message हम positive दे रहे और carrier negative है message positive है और carrier क्या है? negative carrier negative है तो circuit यह हो जाएगा so यहाँ पर transformer के output पे हमें यहाँ पर वापिस है positive और negative मिलेगा अब यह जो positive हो किस से connected है यहाँ पर? so यह positive यहाँ पर चले जाएगा और यह जो negative है वो कहाँ पर connected है यहाँ पर? तो उपर क्या चले जाएगा? negative तो इसका क्या मतलब है? कि mt अगर positive है और ct क्या है negative तो output हमें क्या मिलेगा? negative यह table मैं side में बना रहा हूँ यह बहुत important table है तो यह तो positive की बात होगी कि message positive था तब क्या output हमें देखने को मिला? अब देखते हैं जब message negative होगा तो क्या होता है? अब जब message negative होगा तो यहाँ पर negative और यहाँ पर positive ओके? तो यह जो transformer है फर्स वाला इसके output पर क्या मिलेगा? negative, positive और यही same voltage हमें यहाँ पर मिलेगा क्योंकि यह parallel में लगेवे और same यही voltage हमें बाहर मिलेगा तो जब message negative है और carrier positive है तो भी हमें output क्या मिल रहा है? negative ओके? तो message जो है वो है negative और carrier वो है positive तो output हमें जो मिल रहा है वो मिल रहा है negative ओके? और यहाँ पर कौन-कौन से diode कंड़क कर रहे? D1 और D2 ओके? next हम लेते हैं जब carrier negative होगा और message भी negative तो message negative तो minus plus और यहाँ पर minus और यहाँ पर plus ओके? अब यह negative यहाँ पर जाएगा तो नीचे यहाँ पर minus आ गया और यह positive उपर जाएगा तो यहाँ पर आया plus ओके? so यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कि message अगर negative है और carrier भी क्या है? negative तो output हमें क्या मिल रहा है positive और इसमें कौन-कौन से diode कंड़क करते हैं D3 और D4 अब ring modulator का जो पूरा जो method है वो हमने यहाँ पर इस छोटे से block में रिखते हैं ठीक है अब हम waveform के जरिया देखते हैं और इनको हम verify करेंगे यह जो result हमने निकाला है so ring modulator से जो waveform generate होगी वो यहाँ पर मैंने बना रखी यह सबसे पहले उपर message की waveform है then नीचे carrier की waveform है और नीचे यहाँ पर modulated signal की waveform है अब D1 और D2 जब on होगे वो बताया गया है इस green से और जब D3 और D4 diode on होगे वो बताया गया है blue से okay अब message positive और carrier positive message positive और carrier positive तो output भी क्या मिलेगा हमको positive तो यहाँ पर देख सकते है positive जितने duration के लिए carrier है उतने duration के as it is message हमें वापर मिल जाएगा ठीक है फिर जब message positive और carrier negative है तो यहाँ पर हम देख सकते है carrier negative है तो उसमें output का मिलगा हमको negative तो जैसा message उपर बनावा है उतने duration के लिए इतने duration के लिए जैसा message उपर बना हुआ है यहाँ पर वैसा कर वैसा हमें negative देखने को मिलेगा वह वह नीचे बन जागा इसमें कौन से diode कंड़क कर रहे है दी 3 और दी 4 फिर वापिस carrier positive तो यहाँ पर हमें positive मिल रहा है फिर carrier negative तो यहाँ पर negative पॉजिटिव नेगेटिव वैसे चलता रहेगा जब तक कि message का positive side complete ने हो जाता है उसके बाद message की negative side आ गई है ओके negative side में देखे हम तो सबसे पहले यहाँ पर carrier negative है sorry message यहाँ पर देखे तो message negative है और carrier क्या है positive ओके so message negative और carrier positive output क्या मिलेगा हमें negative तो यहाँ पर हमें negative मिल रहा है उसके बाद message negative और carrier भी negative इस duration की बात कर रहे है तो message negative और carrier negative यहाँ पर positive और इसी तरह यह waveform हमें मिलती जाएगी okay so यह तो हो गया ring modulator का circuit diagram और waveform को अब इससे जुड़ी जो mathematics है वो भी हम discuss कर लें अब यह जो transformer का output है यहाँ पर जो transformer का output है वो हमें मिलता है mt into ct जो carrier है और जो message है उनका multiplication यहाँ पर हम देख सकते हैं कि message और carrier multiply हो रहे है और उसकी waveform यह आ रही है okay तो यहाँ से इसको जब band pass filter से pass करेंगे तो dhb hc signal कैसे generate होगा वो हमको mathematics story उसकी देखनी है okay so carrier हमने यहाँ पर जो use कर रहे है वो है square wave और square wave की equation होती हो मैं directly यहाँ पर लेख रहा हूं तो ct हमें मिलेगा सो शुरू की तीन टम मैंने निकाल कर रख रखी है carrier की okay अब यह जैसा कि मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर काम क्या हो रहा है कि message और carrier को multiply करना है so st यहाँ पर जो हमें मिलेगा वो होगा mt into ct okay और जिसे हम लिखेंगे 4 by pi यह mt ct में mt का into करना है यह जो बाकी term उसको dot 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 से बना दिया मिले ठीक है अब mt का अंदर into करते हम तो हमें यह आपर मिलेगा st equals to a okay अब इस पूरे signal को जब हम band pass filter से pass करेंगे तो हमें केवल यह term मिलेगी पहले वाली okay जो की हमारा output होगा tsb sc signal का that is 4 by pi mt cos of 2 pi fc t okay जिसे हम band pass filter से pass करेंगे यह band pass filter हो गया इसकी centered frequency fc अपर higher frequency fc plus fm और lower frequency fc minus fm ठीक है इसे हम pass करेंगे तो हमें यह आपर dsb sc signal मिल जाएगा okay so यह था पूरा वीडियो ring modulator के बारे में इसमें बहुत सारी वीडियो वह सारी जो इसकी method discuss करी circuitry discuss करी waveform भगेरा diode कब on होंगे कब off होंगे उनके switching भगेरा सब कुछ हमने discuss करा okay so i hope that this video will be helpful for you all और आपको वीडियो पसंद आया तो पसे like किजे शेर कीजे और चैनल पर नहीं है तो subscribe करना ना भूले thank you so much thank you for watching